Let's see another practical question. ABC Limited, a manufacturing company. और आपको पता होना चाहिए कि मैन्युफैक्चरिंग कंपनी में पहले रॉ मटेरियल आता है, फिर वर्क इन प्रोसेस आती है, फिर फिनिश गुड बनती है और फिर बिकती है। तो इस केस में आप देखें थर्टी फर्स्ट दिसंबर ट्वेंटी ट्वेंटी को ट्रेड रिसीवेबल्स, अगेन ये एक्सट्रैक्ट है, सब कुछ नहीं है इसमें। Trade payables, cost of goods sold, purchases of the year, inventory at the end, raw material, work in process, finish good, तीनों है। रॉ मटेरियल भी है, वर्क इन प्रोसेस भी है, फिनिश गुड्स भी। अब इनसे हमने निकालना है कि वर्किंग कैपिटल साइकिल क्या बनता है, कि हमारा रॉ मटेरियल आने से लेकर बेचने तक और कलेक्शन तक हमें कितना टाइम लगता है। रॉ मटेरियल टर्नओवर में रॉ मटेरियल इन्वेंट्री लें, अगेन ये एवरेज होती है हमेशा याद रखें, और डिवाइड करेंगे परचेजेस से। और सम टाइम हम इसको यूज़ करते हैं कॉस्ट ऑफ मटेरियल यूज़ से, लेकिन परचेजेस से करना बेहतर है। तो रेशो में देखें आप, सिंपली इसको मल्टीप्लाई करेंगे फिर थ्री सिक्सटी फाइव डेज़ से, तो आपकी फिगर आ जाएगी सिक्सटी थ्री डेज़। यानी आप रॉ मटेरियल को इस्तेमाल करने में भी सिक्सटी थ्री डेज़ रखते हैं। इसका मतलब ये है कि सिक्सटी डेज़ तक आपका रॉ मटेरियल स्टोर में पड़ा रहता है और उस पर आपको मार्कअप पे कर रहे कर रहे होते हैं, क्योंकि नॉर्मली प्लेज होता है। सिमिलरली क्रेडिटर्स टर्नओवर को देखें तो पेएबल को लें और परचेजेस से डिवाइड करें और इसको भी नंबर से मल्टीप्लाई करें तो ये आपका 55 डेज़, यानी आप अपने सप्लायर्स को 55 डेज़ के अंदर अंदर पे कर रहे होते हैं। फिनिश गुड्स टर्नओवर को देखें तो इसमें कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड को लेना है और फिनिश गुड्स की इन्वेंट्री को लेना है। अगेन एवरेज उसके डिवाइड करें और उसकी एज निकाल लें 41 डेज़। इसका मतलब ये है कि बनने के बाद भी चीज़ों को बेचने में आपको 41 डेज़ लगते हैं। और वर्क इन प्रोसेस के डेज़ जो हैं वो भी आप देखें तो वो टोटल जो है वन फिफ्टी फोर डेज़ बन जाते हैं। कैसे? Sixty three plus twenty six plus forty one and plus seventy nine, इन सबको ऐड करें तो आप फिफ्टी फाइव को माइनस करेंगे तो आपका जो वर्किंग कैपिटल साइकिल बन रहा है वो वन फिफ्टी फोर डेज़ का बन रहा है, which is a very high. Again कि एक अगर इसको ईयर में देखें तो तकरीबन दो साइकिल बनते हैं, तो दो साइकिल तो काफ़ी नहीं है। जितना जल्दी आप वर्किंग कैपिटल को निकालने बिज़नेस से चलाएं बिज़नेस को, उतना ही बेहतर होता है। तो ये टाइम फ्रेम जो है ये भी हम कैलकुलेट करते हैं और मैनेजमेंट सीरियस है इस मामले में कि जी किस तरीके से ये फिगर्स जो हैं या ये टाइम जो है इसको बचाया जाए। देखिए जितना आप डिले करते चले जाएंगे आपको मार्कअप पड़ रहा है।
बिकॉज कोई चीज़ फ्री में नहीं है। इन्वेंट्री जो है वो भी हमने प्लेज करवाई हुई है, उसके अगेंस्ट हमें लोन देना, इंटरेस्ट पे करना पड़ रहा होता है। रिसीवेबल जो है उसका पैसा हमारा फंसा हुआ होता है, क्रेडिटर्स हमें चेज़ कर रहे होते हैं। तो जितनी बेहतर मैनेजमेंट कर सकें आप इन्वेंटरी की, रिसीवेबल्स की और पेएबल्स की। ये जो हमारा वर्किंग कैपिटल साइकिल है ना, ये इतना इम्पोर्टेंट है कि हमें एज सुन एज इसको रिसीवेबल में कन्वर्ट करके कैश में कन्वर्ट कर लेना चाहिए। अब आप देखें ना, इसमें अगर 154 डेज़ लग रहे हैं, इसका मतलब है साल में दो साइकिल बने, which is not recommended at all. इसलिए हमें अपनी क्रेडिट पॉलिसीज़ को, अपनी सप्लायर्स की पॉलिसीज़ को, अपनी इन्वेंट्री की पॉलिसी को, ये फाइनेंशियल मैनेजमेंट है, तीन तीन चार चार चैप्टरों पर है कि किस तरह से हम इनको मैनेज करें, और that is what required basically. तो शुरू में जो बताया कि रेशियो का मतलब क्या है कि हमने ये देखना है कि कैसे मैनेजमेंट अपनी पॉलिसीज़ को इम्प्लीमेंट करवा रही है और कहाँ पर उनको इसमें चेंज की ज़रूरत है। तो जहाँ पर चेंज की ज़रूरत है वहाँ पर हमें इसको चेंज करना पड़ेगा, and that is very very essential. Thank you very much.